बारे में। The learner can use conjunctions in to join sentences and, but, because और, यानी इन चार वर्ड्स का, यानी जो जो कंजक्शंस है इनका यूज करते हुए अपने को सेंटेंसेस का निर्माण करना है। Write the sentences using correct conjunction, यानी करेक्ट कंजक्शंस का। I want to have a coffee, यानी मैं कॉफ़ी चाहता हूँ। I want have a tea, और मैं चाय भी, तो दोनों चीज़ें हैं, तो इसमें एंड का यूज हो जाएगा। I want have coffee and tea, यानी कंजक्शन क्या लगाया अपन ने, एंड। नेक्स्ट है, यानी ये तो एग्जाम्पल था। नेक्स्ट बात करते हैं I am not happy, यानी मैं खुश नहीं हूँ। I lost the match, क्योंकि क्या हो गया, हम मैच हार गए हैं, तो क्योंकि का सेंस आ रहा है। तो पहले लिखना I am not happy, फिर इनको कनेक्ट करने के लिए because, यानी conjunction I lost the match, यानी इस तरीके से because का यूज किया। नेक्स्ट है Ram wants to play football, Ram football खेलना चाहता है। It is raining, लेकिन क्या हो रही है, बारिश आ रही है। राम फुटबॉल खेलना चाहता है, it is raining यानी बारिश आ रही है, लेकिन तो क्या हो जाएगा, बट। तो Ram wants to play football but, अब यहाँ पे क्या लगा दिया अपन ने, but it is raining. Next है Seema is going to the market, Sapna is going to the market, यानी सीमा भी मार्केट जा रही है और सपना भी है वो भी मार्केट जा रही है, यानी दोनों जा रही है, तो क्या हो जाएगा, एंड का यूज करना है और, तो आ जाएगा सीमा एंड सपना, यानी जब सब्जेक्ट क्या है इनके अलग अलग हैं, तो इन दोनों को एंड से क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो Seema and Sapna are going to the market. Next है you can eat Apple, तुम एप्पल खा सकती हो। You can eight orange, और तुम ऑरेंज खा सकते हो, यानी ऑरेंज भी खा सकते हो, तो और, यानी दोनों की बात कर रहे हैं, दोनों में से, तो you can eat an apple और एन ऑरेंज, तो क्या लगा दिया अपन ने, और। नेक्स्ट है my brother is young, my father is old, यानी मेरा भाई तो क्या है जवान है और मेरे पिताजी क्या है बूढ़े हैं, बट, तो माई ब्रदर इज यंग, लेकिन यानी मेरा भाई तो जवान है लेकिन मेरे पिताजी क्या हैं, ओल्ड है, तो my father is old. Next sentence है I like to read stories, I like to read novels, यानी उसे क्या पसंद है पढ़ना, स्टोरी कहानियाँ पढ़ना पसंद है और उसे उपन्यास यानी नोवेल पढ़ना भी पसंद है, यानी दोनों चीज़ें पसंद है, तो यहाँ पे आ रहा है और, यानी and. I like to read stories and novels, यानी किससे कनेक्ट कर दिया, एंड से कनेक्ट कर दिया। नेक्स्ट है we can go to Ranchi by train, we can go to Ranchi by bus, हम बस से ट्रेन से भी रांची जा सकते हैं और हम बस से भी रांची जा सकते हैं, तो क्या जाएगा और, we can go to Ranchi by train और बस, यानी ये इतना क्या है, यानी यहाँ से यहाँ तक क्या था, सेम है सेंटेंस, तो इसको एक ही बार लिखेंगे, बाकी क्या बचा, बाई ट्रेन और बाई बस हो जाएगा, तो इस तरीके से बाई ट्रेन और बाई बस। नेक्स्ट है Simran is not feeling well, यानी सिमरन अच्छा महसूस नहीं कर रही है। Simran played in the rain water yesterday, यानी उसने कल यानी जो रेन वाटर था उसके अंदर क्या कर लिया था, खेल लिया था, तो because का यूज करना है। Simran Simran is not feeling well because she played in the rain water yesterday, क्योंकि यहाँ पे सेंस आ रहा है क्योंकि का, तो क्योंकि का सेंस आ रहा है तो अपन because conjunction का यूज करेंगे।
नेक्स्ट है Assessment 12, यानी Assessment 12 के बारे में बात करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन अपने पास दिया गया है fill in the blanks with suitable adverbs, यानी जो सूटेबल एडवर्ब्स आ रही है उसका यूज करना है। इन द बॉक्स बिलो, यानी नीचे बॉक्स दिया गया उस बॉक्स में अपने पास चार एडवर्ब लिखी गई है, डेली, केयरफुली, स्वीटली, स्लोली। इनका यूज करते हुए अपने को सेंटेंसेस का यानी इनको पूरा करना है सूटेबल एडवर्ब्स का। The old man walked slowly, यानी जो बूढ़ा व्यक्ति है वो कैसे चलेगा, स्लोली यानी धीरे चलेगा, तो यहाँ अपने को यूज करना है स्लोली। नेक्स्ट है कविता सैंग, कविता गाती है कैसा, स्वीटली यानी मधुर गाती है, स्वीटली। नेक्स्ट है डू यू वर्क, यानी तुम, डू यू वर्क डेली, क्या तुम रोज काम करते हो, डू यू वर्क डेली, क्या तुम रोज काम करते हो, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे डेली। नेक्स्ट है रिपीट दिस एक्सरसाइज, यानी जो ये अभ्यास पुस्तक अभ्यास है, रिपीट इसको क्या करना है आपको केयरफुली, सावधानी पूर्वक से आपको इसको रिपीट करना है, तो केयरफुली यानी इनमें से आपको क्या एडवर्ब भरनी है, केयरफुली। नेक्स्ट है rearrange the sentence in proper sequence and mark them in boxes. First दिया गया है he comes back from school 2 P M. Next है then he goes to school, then he brushes his teeth, Parth get up, gets up in the morning six o'clock और after that he takes breakfast. इनको क्या करना है, रीअरेंज करना है, यानी इनको प्रॉपर सीक्वेंस में लिखना है। तो इसमें सबसे पहले सेंटेंस यानी सबसे पहले क्या करता है, पार्थ सुबह पहले जल्दी यानी नो-, छः बजे उठ जाता है, तो एक नंबर पे क्या करना है इसको, यानी यहाँ पे एक नंबर पे सबसे पहले ये आएगा तो इसमें एक नंबर डालना है। उसके बाद वो क्या करता है, तो उसके बाद देन ब्रशेज हिज टीथ, यानी अपने दांतों पर क्या करता है, यानी ब्रश करता है, टीथ करता है, तो यहाँ पे दो नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट उसके बाद वो क्या करता है, यानी ब्रश करने के बाद में after that he takes breakfast, उसके बाद वो ब्रेकफास्ट लेता है, क्या करता है, ब्रेकफास्ट करता है। नेक्स्ट उसके बाद ब्रेकफास्ट करने के बाद में then he goes to school, और फिर वह स्कूल चला जाता है, तो चार नंबर पे ये आ जाएगा। स्कूल जाने के बाद में ही comes back from school, यानी स्कूल से वापस दो बजे यानी टू पी एम पर वो वापस घर आ जाता है, तो पाँच नंबर पे ये आ जाएगा। इस तरीके से इनको क्या करना है, रीअरेंज करना है। नेक्स्ट है write these, write the sentences using correct conjunctions, यानी करेक्ट कंजक्शंस का यूज करते हुए अपने को इन सेंटेंसेस को क्या करना है, बनाना है। अपने पास फर्स्ट लिया गया है ही इज वेरी सैड, वह बहुत दुखी है। He lost his match watch, यानी वह बहुत दुखी है क्योंकि उसकी वॉच खो गई है। क्या खो गई है, वॉच खो गई है, तो बिकॉज का यूज करना है। ही इज वेरी सैड, यानी वह बहुत दुखी है क्योंकि, बिकॉज किस कारण दुखी है, क्योंकि ही लॉस्ट हिज वॉच, यानी उसकी वॉच खो गई है। नेक्स्ट है we want to play in park, वह पार्क में खेलना चाहता है। द पार्क इज लॉक्ड, लेकिन क्या है, पार्क तो बंद पड़ा है, तो आ जाएगा we want to play in the park but the park is locked. Park में खेलना तो चाहता है लेकिन पार्क क्या है, बंद है, यानी उसके दिनमान ही खराब हैं।
Raman is reading, Aman is reading, Raman भी पढ़ रहा है, अमन भी पढ़ रहा है, तो दोनों पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे एंड दिया गया है, एंड का यूज करना है। Raman and Aman, Raman and Aman are reading, क्या हो जाएगा? रमन भी पढ़ रहा है और अमन भी पढ़ रहा है, दोनों को एंड से जोड़ दिया। नेक्स्ट है you can go there by bus, तुम बस से जा सकते हो। You can go there by train, तुम ट्रेन से भी जा सकते हो। और यानी दोनों में से आपके पास दो चॉइस है, एक बस की चॉइस है, दूसरी आपके पास ट्रेन है, आप दोनों में से कोई सी में भी जा सकते हो, तो इसके लिए क्या यूज करेंगे? और। तो you can go there by bus और, अब यहाँ पे क्या लगाया अपन ने? और बाई ट्रेन, यानी दोनों में से आप जो मर्जी उससे जा सकते हो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को अवश्य दबाएं ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। Thank you.